अस्सलामू अलाइकुम दोस्तों मैं हूँ गुला मुस्तफा और आप देख रहे हैं मुस्तफा लहुरी यूटीब चाइनल दोस्तों यह मैंने एक पीट्सियल स्मार्ट इवी बोक्स मुखवाया है तो आज की इस वीडियो में हम इसे अन्ब्लोक करने वाले हैं जी हाँ दोस्तों आज की वीडियो में हम इसे अन्ब्लोक करेंगे और इसे हम बिल्कुल जो अंड्रोइड बॉक्स होता है वो ही बनाकर इस्तमाल करेंगे तो मजी टाइम जाया कि अब अगर वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं वीडियो की तरफ आगे बढ़ने से पहले आप सब बैयों से मेरी ये चोटी सी गुजारिश है कि अगर अगर वी तक आपने मेरा ये चैनल मुस्तफाल होड़ी सब्सक्राइब नहीं किया तो वीड इसल बोक्स लगा लिया है ये देखें लगा लिया और मैंने इसके साथ अपना माउस से टेस्ट कर लिया है ताकि आपको बेहतर तरीके से समझा सकूँ तो अब हम इसे कर लेते हैं और देखते हैं कि ये अनब्लोक कैसे करना है इसे मैंने सैटर पहले से कर लिया हुआ है य तो थोड़ा साई वीड करेगा यह देखें यह पीड से लगा बिल्कुल वैसे होना हो रहा लेकिन आगे देखी गए क्या यह होता है जादू ही होगा अच्छा यह यूट्यूब पे आप भी आपको बहुत सारी वीडियोस मिलेंगी जिसमें बताया होगा आप लोगों को कि क्शेव I지 को चाहिए रहा है मैं मौस पकर लेता हूँ और मौस के साथ कोशिश करतों का ऐहा आप लिए तो यह आप देख सकते हैं थ्थोडा से में ये नहीं चरहें यह देखें यह पूरी LCD ही मेरी काले का अंड्रोड बन गई है यह देखें और तरह कि आप applications कर सकते हैं यह देखें इसमें live net tv भी मैंने की होगा यह देखें यह उपर live net tv यह भी मैंने की है और किसी भी कोई भी दुनिया का चैनल चलाकर देख सकते हैं अच्छा ही तरह तरह लोगों का एक सवाल होगा कि हम कैसे वापिस अपने स्मार्ट टीवी के जो सौफ़वेर उस पे जा सकते हैं को चैनल वगरा देखने के लिए तो वह भी बहुत यसान सा तरीका है यह देखें इस पर मैंने जस्ट क्लिक करता हूं इस पर तो यह देखें उधर ही चला भ्रीजा अब हमने इसे अन ब्लोक कैसे करना है ठीक है अन ब्लोक करने के लिए आप मोड़ αप्र की मतर से कर लें यह यूँद कीम चर लएजियर जी करने लिए дíchया एप्स में के एप्स में जाने के बाद आपने इदर ब्रोजर में जाना है ब्रोजर में ठीक है ब्रोजर में जाने के बाद आपने इदर गूगल ओपन कर लें यह देखें मैं गूगल करता हूं ओपन ठीक है गूगल ओपन करने के बाद आप ने इधर सर्च कर देना है S Launcher S Launcher जो आप सर्च कर रहेंगे ने चले मैं आपको करके दिखा देता हूँ वैसे मैं चाता नहीं था करूँ क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी S Launcher मैं करता हूँ मुझे सबसे बेस्ट यहीं लगा यह देखें S Launcher APK थोड़ा समय से आदे कर देता हूँ यह आप इधर बहतर है S Launcher APK तो यह कहें किसी भी वेबसाइट से आप डाउनलोड कर लीजिए यह काफी वेबसाइट आगी है टीक है डाउनलूट कर लीजिए गा उसके बाद आपने चले जाना है यह दिखें यह जो 3 dot बने हुए इसमें यह दिखें 3 dot यहец Kenneth बने यहुए समय चले जाएए इसमें जाने के बाद डाउनलोड्स.. डाउनलोड्स में चाने गाद यह देखें मैंने काफ़ी एप्लिकेशन ऐसे डाउलोड कर रखी है अभी यह शो हो जाएंगी यह देखें तो सबसे नीचे में जाता हूँ एस लांचर पे ठीक है ? इदर आपने ऐसे क्लिक कर देना है तो Bentley करने के बाद मैंने तो already इंस्टाल कर रहा है तो आपने स्टाल करेंगे तो फौरीत और पर आप से यह लॉंचर मांगेगा दो तीन तो आप यह जो है इस लॉंचर है इसे आलवेज कर लीजिएगा और बहुत ही इजिली आप अपनी पीट सेल डवाइस को अन ब्लॉक कर सकेंगे अब आप त्रीक बजा देता हूं यह देखें तो हम जाना चाहते हैं अन ब्लॉक पे यानि वापिस अपने अंड्रोइड मूड में जाना चाहते हैं ठीक है तो यह देखें यह पीट सेल आ गया रिमोट थोड़ा से यह क्लियर हो जाए यह देखें आ गया तो इससे आपने यह एप वाला बटन दबा देना है ठीक है जैसे वीडियो का लाइक जरूर कर दीजिए गया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए गया इतनी मेना से आप के लिए वीडियो बनाई जाती है और अगर क्यों सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा ठैंक्स वर वाचिंग मिलते हैं अगली वीडि झाखफ़ झाल प्या जबुक्था दीजिए ग्में भीडियो आप दीजिए झाल भागल से नीचे को लेगा पलीई के लिए दूरूर वीडियो जली पर दीजिएल पैया थ प्लिएिएलै जुख फो सकत्दाईग है ए वीडिएल को थीजितैंग प्लीछ दते हैं वीएल